नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। दोस्तों, हम लोग यहाँ पर हमेशा की तरह हिंदी का फुल टेस्ट सॉल्व करेंगे, जहाँ पर आपके 50 प्रश्न होंगे। ये प्रैक्टिस सेट नंबर आपका एक सौ बयासी है। इसके पहले हमने एक सौ इक्यासी प्रैक्टिस सेट ही आपने सॉल्व करा दिया है और उसके हमने प्लेलिस्ट भी बना दिया है। जो नए बच्चे जुड़ते जा रहे हैं वो हमारे पिछले वीडियो भी देखते जाइए। और ये वीडियो आने का टाइमिंग रात 9 बजे है। अगर आपके पास नोटिफिकेशन ना आए तो दो चार पाँच मिनट में या 9 बजे आप हमारे चैनल में आकर देख सकते हैं। और अभी तक आपको पीडीएफ नहीं प्राप्त हुई है तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको पीडीएफ भी डाउनलोड करने को मिल जाएगा। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि कामायनी के रचनाकार कौन हैं? कामायनी के रचनाकार, तो भाई कामायनी के रचनाकार ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, आपकी जयशंकर प्रसाद। ऑप्शन राइट आपका ए, जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट कर आपसे, पानी पानी होना का अर्थ क्या है? पानी पानी होना, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन के अनुसार देखना है और ऑप्शन के अनुसार ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, अत्यधिक लज्जित होना। ए नंबर, अत्यधिक लज्जित होना। नेक्स्ट कर आपसे, दया सागर किस प्रकार का शब्द है? दया सागर किस प्रकार का शब्द है? देखो यहाँ पर दिया है दया, फिर दिया है सागर, अर्थात दो शब्द आपके यहाँ पर हैं। इस प्रकार से यह आपका शब्द हो जाएगा यौगिक शब्द। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, कल्पना से अधिक के लिए एक शब्द बताइए क्या हो जाएगा? कल्पना से अधिक, अर्थात ये आपका हो जाएगा कल्पनातीत। क्या हो जाएगा? कल्पनातीत। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अप उपसर्ग से निर्मित नहीं है? अप उपसर्ग से निर्मित नहीं है, इस शब्द को देखना है। काफ़ी बच्चे इसे देखेंगे और फटाक से आंसर यहाँ पर ये कर देंगे, बल्कि यहाँ पर देखना क्या है ये पॉइंट, ठीक है। तो आपका अप उपसर्ग से निर्मित कौन नहीं है? तो देखो आपसे ये भी है, आपसे ये भी है, आपसे ये है, लेकिन अध आपका यहाँ पर नहीं है। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। मैं कर आपसे कि निम्नलिखित में से किसकी वर्तनी शुद्ध है? किसकी वर्तनी शुद्ध है यहाँ पर? तो देखो आपके यहाँ पर वर्तनी जो शुद्ध है, देखो प्रार्थ पार्थ होता है ना, यहाँ पर चरण अर्थात ये हो जाएगा, ये होता है आपका पूजनीय। आंसर आपका यहाँ पर डी हो जाएगा। जो अनुग्रहित लिखा है वो बिल्कुल आपका राइट लिखा है, अनुग्रहित, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे, ब्रज भाषा हिंदी की किस उपभाषा की बोली है? हमने आपको बताया था कि जो आपकी पश्चिमी हिंदी है, पश्चिमी हिंदी में पांच उपभाषाएं हो जाती हैं, जिनमें से आपकी कौन सी हो जाती है? यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका ब्रज भाषा कहाँ की है? तो ये आपकी है पश्चिमी हिंदी की। सत्तावन का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, पश्चिमी हिंदी। नेक्स्ट कर आपसे, अन्ना भाव किस प्रकार का आपका समास है? अन्ना भाव अर्थात अन्न का अभाव, तो का शब्द जो का शब्द है अर्थात इसका मतलब कारक है, और कारक चिन्ह लगते हैं आपके किस समास में? तत्पुरुष समास में। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा।
नेक्स्ट कर आपसे पंचवटी किस समास का उदाहरण है? पंचवटी अर्थात पांच वृक्षों का जो समाहार होता है उसे हम लोग बोलते हैं पंचवटी। तो यहाँ पर जो संख्यावाची है, संख्यावाची अर्थात आपका द्विगु समास हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे निष्फल किस प्रकार की संधि है? लगभग आपको देखो कि जो भी संधि आती हैं बार बार रिपीट हो रही हैं। यहाँ पर जो स शब्द है इसका विसर्ग लगाना है, अर्थात ये आपका बन जाएगा निह और आपका विसर्ग प्लस आपका कह सकते हैं फल, अर्थात ये आपका कैसा है, विसर्ग संधि है। साठ का ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे आरोह शब्द का विपरीत शब्द क्या होगा? आरोह शब्द का हो जाएगा अवरोह हो जाएगा, ठीक है। आरोह का क्या हो जाएगा? अवरोह हो जाएगा। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे लंबोदर किस प्रकार का शब्द है? तो देखो यहाँ पर शब्द आपकी जो आपके रूढ़ शब्द, योग रूढ़ शब्द और आपका यौगिक। तो देखो रूढ़ शब्द होता है जिसके हम खंडन नहीं कर सकते हैं, जैसे आपका दिया है पानी, तो देखो इसको अलग करेंगे तो पा का कोई अर्थ नहीं निकलेगा, नी का कोई अर्थ नहीं निकलेगा, अर्थात ये आपका रूढ़ शब्द है, ठीक है। जैसे हाथी हो गया, पाँव हो गया, ये आपके रूढ़ हैं जिनके खंडन नहीं कर सकते हैं। यौगिक शब्द क्या होता है? जिसके खंडन कर सकते हैं, दोनों का अर्थ निकलना चाहिए। जैसे आपका विद्यालय, विद्यालय, देखो विद्या और आलय, आलय मतलब घर, विद्या मतलब तो आपका ये हो गया विद्यालय, अर्थात विद्या का घर अर्थात विद्यालय। इस प्रकार से विद्यालय आपका यौगिक हो जाएगा। योग रूढ़ शब्द क्या होते हैं? जो बहुव्रीहि समास होते हैं वही आपके यहाँ पर कह सकते हैं योग रूढ़ शब्द होते हैं, जिसके विशेष अर्थ निकलता है। तो यहाँ पर लंबोदर अर्थात कह सकते हैं गणेश भगवान के लिए बात हो रही है, जो कि एक विशेष अर्थ है, तो आपका ये हो जाएगा योग रूढ़ शब्द, रट लीजिएगा। नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर चूहे का बच्चा बिल ही खोदता है का क्या अर्थ है? तो चूहे का बच्चा बिल ही खोदता है अर्थात आपका कह सकते हैं कि जन्मजात कार्य बदल नहीं सकता, जो मतलब जिसका जो कार्य होता है वो आपका वही कार्य करेगा, अर्थात यहाँ पर तिरसठ का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, जन्मजात कार्य बदल नहीं सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि जो वस्तु, व्यक्ति या परिस्थितियां स्थायी भाव को जागृत करती हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो याद रखिए बिल्कुल आपकी परिभाषा दे दी गई है आपके किसके, उद्दीपन विभाव, अर्थात यहाँ पर आपका विभाव हो जाएगा, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे धर्माधर्म में समास बताइए। काफी बच्चे कंफ्यूजन होंगे, इसका अर्थ समझिए। धर्माधर्म अर्थात यहाँ पर आपका जो शब्द जुड़ा है इसका अर्थ हो जाएगा धर्माधर्म, धर्म और अधर्म। क्या बोलेंगे? धर्म और अधर्म बोलेंगे। इस प्रकार से ये जो आपका और शब्द इंगित करेगा वो आपके द्वंद्व समास को करेगा। इस प्रकार से ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। याद रखिएगा धर्माधर्म दे रहा है अर्थात धर्म और अधर्म हो जाएगा, ना कि यहाँ पर कह सकते हैं जैसे आपका धीरे धीरे वो शब्द अलग होता है, धर्माधर्म अर्थात इसे जोड़ा गया तो बड़ा आपका गैप कर दिया गया है। इस प्रकार से ये लिखा है धर्म और अधर्म, और जो आपको पता है धर्म और अधर्म आपका हो जाएगा द्वंद्व समास, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्न में से टीका का पर्यायवाची है। टीका का पर्यायवाची तो देखिए टीका का पर्यायवाची आपका हो जाएगा यहाँ पर भाषांतर भी होता है, भाष्य भी होता है, विकृति भी होता है। अर्थात छाछठ का ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, ये सभी। मैं कर आपसे उल्लू का तत्सम बताइए, उल्लू का तत्सम, तो भाई उल्लू का तत्सम होता है उलूक, क्या होता है? उलूक होता है, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे निम्नलिखित में से कौन सी पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है? हमने आपको पूर्वी हिंदी से बहुत बार पढ़ाया है, बिल्कुल रट गया होगा कि पूर्वी हिंदी में आपकी ए बी सी अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ ये तीन होती हैं। तो यहाँ पर आपकी मालवी आपके पूर्वी हिंदी में नहीं आएगी, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे निम्न में से कौन सा बादल का पर्यायवाची है? बादल का पर्यायवाची, तो देखो बादल का पर्यायवाची आपका पयोद भी होता है, धराधर भी होता है, मेघ भी होता है, अम्बुद भी होता है, बलाहल भी होता है, जीमूत भी होता है। अर्थात ऑप्शन राइट आपका ये डी हो जाएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग डेली का डेली आप विलोम शब्द पर्यायवाची ये पढ़ते जाइए, क्योंकि EXAM में आपको यही कंफ्यूजन कर सकते हैं, अदर आपको तो बिल्कुल रट गया होगा। नेक्स्ट कर आपसे राहत का विलोम शब्द क्या होगा? राहत का विलोम, तो भाई राहत का विलोम क्या होता है आपका? प्रकोप हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रकोप। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे सातत्य का विलोम क्या होगा? सातत्य, तो सातत्य का विलोम हो जाएगा असातत्य। क्या हो जाएगा? असातत्य। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे मछली का तत्सम शब्द क्या है? मछली का तत्सम, तो भाई मछली का तत्सम मत्स्य होता है। क्या होता है? मत्स्य। ऑप्शन राइट आपका बी। अदर आपके जो दिए हैं वो आपके कह सकते हैं पर्यायवाची हैं, तो मछली का पर्यायवाची आप सॉरी मछली का जो तत्सम पूछा है आपका हो जाएगा मत्स्य, बी नंबर। नेक्स्ट कर आपसे प्रतिहिंसा में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? प्रतिहिंसा में कौन सा उपसर्ग है? तो आपको देखो प्रति और हिंसा, इसका मतलब अगर प्रति को भी हटाया जाए तो आपका एक अर्थ देगा हिंसा, तो यहाँ पर आपका आंसर आपका बी हो जाएगा प्रति। ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे विद्यार्थी किस संधि का विच्छेद है? विद्यार्थी बिल्कुल सिंपल है, आपका बड़ा और आपका छोटा बराबर आपका बड़ा हो जाता है, जो कि आपका पहली संधि होती है। ठीक है, तो विद्यार्थी हो जाएगा, लेकिन विद्यार्थी किस प्रकार से लिखा जाएगा? तो ये लिखा जाएगा ऑप्शन आपका बी, इस प्रकार से विद्यार्थी लिखा जाएगा। सभी में कहीं ना कहीं आपको अंतर देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर आपका बड़ी बी है जबकि गलत है। ठीक है, आंसर आपका बी सही हो जाएगा। इस प्रश्न का जवाब आपको ये देना है कि ये कौन सी संधि के अंतर्गत है। देखो स्वर संधि तो है, लेकिन स्वर संधि के पांच भेद होते हैं और उन पांच भेदों में कौन सी संधि है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट कर आपसे सन्मार्ग का समास विग्रह बताइए। सन्मार्ग, तो सन्मार्ग का जो संधि जो आपका कह सकते हैं समास विग्रह हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सत है जो मार्ग। सन्मार्ग का मतलब हो जाएगा जो समास विग्रह सत है जो मार्ग, उसे बोलते हैं सन्मार्ग। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा।
नेक्स्ट कर आपसे, जो बात हृदय में अच्छी तरह बैठ गई हो हेतु प्रयुक्त शब्द बताइए। तो जो बात हृदय में अच्छी तरह बैठ जाती है तो भाई इसको क्या बोलेंगे? तो इसे बोलते हैं हम लोग हृदयंगम, हृदयंगम। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, हाथ मलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? हाथ मलना मुहावरे का सही अर्थ, अर्थात यहाँ पर ऑप्शन के अनुसार आपका ए नंबर पश्चाताप करना, ए नंबर पश्चाताप करना। नेक्स्ट कर आपसे, तारे गिनना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तारे गिनना मुहावरे का अर्थ, अर्थात यहाँ पर आपका हो जाएगा चिंतित रहना। क्या हो जाएगा? चिंतित रहना। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है? बिल्कुल सिंपल, श्रृंगार रस का स्थायी भाव होता है रति। क्या होता है? रति। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, किस रस को रसराज माना गया है? तो रसराज किसे माना गया है? तो आपकी श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, छप्पय किस प्रकार का छंद है? तो देखो छप्पय और जैसे आप कह सकते हैं कि आपकी कुंडलियाँ होती है उनमें हम लोग मात्राएं गिनते हैं, अर्थात ये छप्पय जो है आपके मात्रिक छंद का उदाहरण है। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, स्कंदगुप्त किसकी नाट्य कृति है? आप लोगों ने हाई स्कूल में भी इस प्रश्न को पढ़ा होगा। स्कंदगुप्त किसकी आपकी रचना है? या कह सकते हैं एक नाटक हुआ करता था, नाटक ये आपका किसका है? तो आपके जयशंकर प्रसाद का। ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, नागार्जुन युद्ध किसकी नाट्यकृति है? सॉरी, कृष्णा कृष्णार्जुन युद्ध किसकी नाट्यकृति है? तो कृष्णा कृष्णार्जुन जो आपकी है ये कृति किसकी है? ये है आपके माखनलाल चतुर्वेदी। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। देखो हमने यहाँ पर आ, कह सकते हैं रचनाओं से संबंधित बच्चों को प्रॉब्लम कमेंट में देखे गए थे, तो आपको बता दें हम रचनाओं से संबंधित हमने कई वीडियो बनाए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाइए वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में आपको ढेर सारे मिलेंगे, जैसे कि आपकी लोअर पीसीए की अगर तैयारी कर रहे होंगे तो आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक, ज्योग्राफी ढेर सारे आपकी वीडियो बने हैं। बस आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको तरह तरह के वीडियो देखने को मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे, बादल राग किसकी लंबी कविता है? बादल राग किसकी लंबी कविता है? तो याद रखिए बादल राग हो जाएगा चौरासी का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा कौन सा? यहाँ पर निराला, अर्थात सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिए हैं शुद्ध और अशुद्ध करना। यहाँ पर आपको दिया है पचासी नंबर, इधर आजकल भ्रष्टाचार बहुत है, इधर आजकल भ्रष्टाचार बहुत है। तो देखो भ्रष्टाचार इधर आजकल नहीं तो होगा, यहाँ पर आजकल भ्रष्टाचार इधर बहुत है, ये भी गलत हो जाएगा। सी नंबर, आजकल भ्रष्टाचार बहुत है, ऑप्शन राइट आपका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, इसकी वास्तविक कारण क्या है? देखो इसकी नहीं लगाया जाता, इसका वास्तविकरण, इसका मतलब ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। इसका वास्तविक कारण क्या है, आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, मोर नाच रहा है, इस वाक्य में मोर क्या है? मोर नाच रहा है। तो देखो यहाँ पर कह रहा है मोर क्या है, तो देखो मोर स्टार्टिंग में क्या होता है, या तो संज्ञा होता है, और संज्ञा किस प्रकार की संज्ञा है, तो देखो मोर की जाति होती है, पर्सनल किसी की बात नहीं हो रही है, मोर हो रही है और मोर की जात होती है। इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, जातिवाचक संज्ञा। नेक्स्ट कर आपसे निम्नलिखित में से कौन सा अशुद्ध शब्द है? अशुद्ध शब्द देखो जो उज्जवल लिखा जाता है बिल्कुल इसी प्रकार से उज्जवल लिखा जाता है, व्याकरण लिखा जाता है इसी प्रकार से, कृतज्ञ इसी प्रकार से लिखते हैं, लेकिन शताब्दी है ये आपका गलत है। शताब्दी जो आपका लिखा जाता है वो आपका किस प्रकार से यहाँ पर आपकी बड़ी हो जाएगी शताब्दी, ठीक है, सी नंबर आपका यहाँ पर अशुद्ध लिखा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है, वह कैसा व्यक्ति है जो अभी तक आया नहीं, या किस प्रकार का वाक्य है? वह कैसा व्यक्ति है जो, हमने आपको बताया था कि जो सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य में कुछ पहचान होती है, जैसे कि जो, सो, ये जो आपके वर्ड आते हैं एक संबंध प्रदर्शित करता है इस वाले से आपके इसके लिए, अर्थात ये आपका मिश्र वाक्य का उदाहरण है। बी नंबर आपका सही हो जाएगा, मिश्र वाक्य। नेक्स्ट कर आपसे, व्याकरण के आचार्य के लिए एक शब्द क्या होगा? व्याकरण के आचार्य को क्या बोलते हैं? व्याकरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? व्याकरण। ऑप्शन राइट आपको हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर व्याकरण। नेक्स्ट कर आपसे, कुंती के पुत्र के लिए एक शब्द बताइए। कुंती के पुत्र के लिए जो आपका शब्द हो जाएगा वो उसे बोलते हैं कौंते। आप लोगों ने महाभारत पढ़ा होगा, देखा होगा सॉरी, तो वहां पर आपका क्या होता है, कौंते पुत्र बोलते हैं ना, कौंते पुत्र, अर्थात ऑप्शन आपका सी हो जाएगा कौंते, ठीक है, ये हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आई प्रत्यय से बना है? आई प्रत्यय से बना है तो देखो आपको पहला ही वर्ड मिला है भलाई, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। देखो टेस्ट पेपर बहुत ही ज़्यादा हार्ड नहीं था, तो आपको कम से कम 45 तो आना ही चाहिए। काफ़ी बच्चों के कमेंट के अनुसार पता चलता है कि नहीं हिंदी काफ़ी मजबूत हो गई आप लोगों के, 45-46 तक नंबर आप लोग ला रहे हैं। चलिए नेक्स्ट कर आपसे, किस मुहावरे का अर्थ परेशान करना है? परेशान करना अर्थात यहाँ पर आपका देखिए ऑप्शन के अनुसार आपका हो जाएगा परेशान करना, मतलब कि ऑप्शन आपका ए छक्के छुड़ाना हो जाएगा, ठीक है, ए नंबर छक्के छुड़ाना, ऑप्शन के अनुसार देखना है। नेक्स्ट कर आपसे, यह किताब रमेश को दे दो, यह किताब रमेश को दे दो, तो यहाँ पर आपका देखो कह रहा है रमेश को दे दो, यह किताब, किताब जहाँ पर है ये आपका कर्म है, किताब क्या है, कर्म है, और को शब्द आपका है अर्थात ये कर्म कारक है, अर्थात ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, यहाँ पर डी नंबर कर्म है, ठीक है, तो आपका यहाँ पर कर्म कारक हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, चंदमुख शब्द में समास बताइए। चंदमुख अर्थात इसे हम तोड़ेंगे तो बनेगा चांद के समान मुख, क्या निकलेगा, चांद के समान मुख, के समान मुख। और हमने आपको एक वर्ड बताया था के समान, या आपका कह सकते हैं रूपी, या कह सकते हैं महाशब्द जो आते हैं हमेशा आपके कर्मधारय समास में आते हैं। इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा बी नंबर कर्मधारय समास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर, आकर्षण का विपरीत शब्द बताइए। आकर्षण का, तो भाई आकर्षण का विपरीत होता है विकर्षण। क्या होता है? विकर्षण। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, बहुत तेज वर्षा हो रही है। तो देखो बहुत तेज वर्षा हो रही है, वर्षा यहाँ पर कह सकते हैं क्रिया है, ठीक है। तेज आपका यहाँ पर विशेषण है, बहुत आपके यहाँ पर क्या है? प्राविशेषण है। तो इस प्रकार से जो प्राविशेषण है वो आपका कौन हो जाएगा? बी हो जाएगा, बहुत, ठीक है। बहुत आपका क्या है? प्राविशेषण है, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे, मध्यकाल में काव्य भाषा के रूप में सर्वाधिक प्रचलित बोली थी। तो सर्वाधिक प्रचलित बोली आपकी कौन थी? याद रखिएगा मध्यकाल में आपकी ब्रज भाषा थी, ठीक है। सी नंबर आपका हो जाएगा। यहाँ पर 99 नंबर आ गया है। देखो हमने बताया था कि लगभग जो आपका वीडियो का टाइमिंग है, मतलब कह सकते हैं कि आपका 15, 16, 17 मिनट का हो सकता है, लेकिन अंत में आपको जोड़ देते हैं, जैसे आपके कंप्यूटर हो गया या आपका सामान्य विज्ञान का टेस्ट होता है, कभी नोटिफिकेशन नहीं जा पाता है तो बच्चे कहते हैं सर आपके वीडियो नहीं आए थे, तो इसलिए हम हिंदी के बाद आपको कह सकते हैं सामान्य विज्ञान या कंप्यूटर या इंपॉर्टेंट वाले आपके पॉइंट यहाँ पर वीडियो के अंत में दे देते हैं। तो जिन बच्चों को हिंदी का टेस्ट लगाना है वो हिंदी का टेस्ट लगा लेंगे, और जिनको लगता है कि नहीं और भी हमको लगाना है टेस्ट तो वो पूरा टेस्ट लगा सकते हैं, ठीक है। तो उनके लिए फ़ायदा ही होगा, कह सकते हैं रिवीजन हो जाएगा। तो आप लोग इस चीज़ पर ज़्यादा फोकस मत करिए कि नहीं डबल डबल हमको देखना पड़ रहा है, जितना आपको देखना है उतना आप देखिएगा। हिंदी का टेस्ट लगाना है हिंदी लगाइए, सामान्य विज्ञान को लगाना है सामान्य विज्ञान, क्योंकि अभी वीडियो के आगे आपको सामान्य विज्ञान का भी टेस्ट लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका दिया है धा, धा का उच्चारण स्थान क्या है? तो भाई धा का उच्चारण स्थान आपका हो जाएगा जैसे ता था दा, तो आपकी जो जीभ है वो दांत को स्पर्श करती है, अर्थात यहाँ पर आपको हो जाएगा दंत। क्या हो जाएगा? दंत। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, दंत व्यंजन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है, कुछ लड़कियाँ आ रही हैं, इस वाक्य में कौन सा विशेषण है? कुछ लड़कियाँ आ रही हैं, उस इस वाक्य में कौन सा विशेषण है? तो देखो यहाँ पर आपका ये हंड्रेड प्रश्न है, जब नेक्स्ट पार्ट आपको आएगा वहाँ पर इसका जवाब देखने को मिलेगा। जो हमारे पिछले वीडियो में कमेंट आए थे तो कमेंट के अनुसार एक क्वेश्चन आपका रह गया था, यहाँ पर उसको भी देख लीजिए। यह आम मीठा है, यह आम मीठा है, इस वाक्य में मीठा कौन सा विशेषण है? तो देखो यहाँ पर कह सकते हैं मीठा जो आपका विशेषण है वो आपका कैसा है? तो देखो विशेष तो होगा नहीं, यहाँ पर आपका एक विशेषण है, ठीक है। तो विशेषण किस प्रकार का? विधेय विशेषण है, ये प्रश्न आपका रह गया था। एक क्वेश्चन हमने यहाँ पर कमेंट के लिए दिया था, क्या था कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा अशुद्ध शब्द है? अशुद्ध शब्द आपका कौन सा है? तो देखो यहाँ पर आपका जो पुनर्विचार है ये आपका गलत लिखा था, जो लिखा जाता है वो इस प्रकार से सही लिखा जाता है, ठीक है। अदर यहाँ पर अपकित, अनुदित और आपका ये सही है। एक बच्चे ने इसका जवाब दिया था, बल्कि वो गलत है। अनुदित मतलब इसी प्रकार से सही लिखा जाता है, ठीक है, जिस प्रकार से लिखा है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका ए हो जाएगा जिन्होंने हंड्रेड परसेंट सही किया था। अब यहाँ पर कह सकते हैं कि कुछ बच्चों ने कहा था कि सर हमें Junior Assistant का सिलेबस बता दीजिए, तो इसी वीडियो में आपको Junior Assistant का सिलेबस भी बता देते हैं, फिर सामान्य विज्ञान का भी टेस्ट लगाते हैं, साथ में उन बच्चों को बताएंगे जिन्होंने जवाब सही दिया था। यहाँ पर देखिए आपके Junior Assistant में जो आपका सिलेबस है, तो देखिए सबसे ज़्यादा आपकी हिंदी आ रही है, साठ प्रश्नों की हिंदी आ रही है, साठ प्रश्न होंगे, लेकिन हर एक प्रश्न आधा नंबर का होगा, कुल मिला के तीस नंबर आपकी हिंदी होगी, पैंसठ अंकों का पूरा पूरा पेपर है यहाँ पर, ठीक है। रीजनिंग आपकी आ रही है तीस क्वेश्चन अर्थात पंद्रह नंबर की, सामान्य ज्ञान के अर्थात कह सकते हैं जीएस आपकी आ रही है चालीस नंबर की और चालीस प्रश्न जो आपके बीस नंबर, कुल मिला के देखा जाए प्रश्नों की संख्या आपकी एक सौ तीस रहेगी, अंकों की संख्या आपकी कह सकते हैं पैंसठ रहेगी, ठीक है। और आपके कह सकते हैं ये समय आपका एक घंटा तीस मिनट का होगा और यहाँ पर माइनस मार्किंग भी आपकी एक बटे चार होगी। अब यहाँ पर आपकी हिंदी में लगभग आपका सभी कुछ आएगा, क्योंकि साठ प्रश्न आपके हैं तो लगभग आपका आ सकता है, और पूर्णतः आपको फिर बहुत जल्दी आपको बता देंगे। लेकिन अब इतना समझ लीजिए कि हिंदी अगर आप हमारे चैनल से पढ़ रहे हैं तो आपको हिंदी में एक भी प्रॉब्लम नहीं होने देंगे, इसकी गारंटी है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सब हाई स्कूल लेवल का आपका होता है, ठीक है, सब कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। जीएस थोड़ी भी आएगी तब भी पढ़ना पड़ेगा, हिंदी भी होगी तो ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, समझ गए ना। तो यहाँ पर आप लोग Junior Assistant काफ़ी बच्चों के मैसेज आ रहे हैं, तो यहाँ पर कंप्लीट हुआ। यहाँ पर बच्चों ने जवाब दिए था हमारे पिछले वीडियो में कंप्यूटर में कि सबसे जो आपका तीव्र कंप्यूटर होता है सुपर कंप्यूटर, यहाँ पर आपके मोहन शुक्ला जी हैं जिन्होंने सही जवाब दिया है। यहाँ पर चौरानवे नंबर का जवाब अर्थात आपके अनुभव ने बताया कि चौरानवे नंबर छूट गया था, हमने आपको देखो बता दिया है। पुनर्विचार जो आपका हुआ ये आपका कह सकते हैं आपका ये गलत था, सही इस प्रकार से इन्होंने बता दिया है। आपके दिए हैं शिवराज चौहान, इन्होंने कहा सकता है कि जो प्रैक्टिस सेट आपके पुराने उनको फिर से सॉल्व करा दीजिए। देखिए आपके अभी जो सिलेबस है उसके अनुसार यहाँ पर कह सकते हैं कि आपको करा देंगे, आपके पूरे पूरे फिर से करा देंगे, लेकिन अभी आप जितने हम अपलोड कर रहे हैं उनको देख लीजिए, फिर पुराने वीडियो फिर से रिपीट करा देंगे, ठीक है। यहाँ पर आपके राम कुमार हैं, राम कुमार यहाँ पर सुपर कंप्यूटर सही जवाब दिया है। मनीष पटेल ने और ज्योति ने यहाँ पर आपके भाषाओं की संख्या दस बताई थी, बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपके जितेंद्र सैनी ने यहाँ पर हिंदी के टेस्ट के बता रहे हैं, पीडीएफ भी दे दीजिए, हमने आपको पीडीएफ दे देते हैं। और Junior Assistant का सिलेबस पूछा था इन्होंने, जितेंद्र सानी ने, इनको भी जवाब हमको मिल चुका है। ज्योति यहाँ पर के आपके मोहन शुक्ला, धीरेन्द्र कुमार और यहाँ पर सभी लोग लगभग आपके हैं, ठीक है, सभी का जवाब आया है। अब आप यहाँ पर सामान्य विज्ञान का टेस्ट लगाइए।
कि फलों का अध्ययन कहलाता है, हमने पूछा था कमेंट में, तो फलों का अध्ययन कहलाता है, क्या कहलाता है? राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर? तो राइट आंसर आपका यहाँ पर जो हो जाएगा उसका हो जाएगा आपका पोमोलॉजी। क्या होता है आपका? पोमोलॉजी होता है, बी नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि द्विनाम पद्धति के प्रतिपालक कौन है? द्विनाम पद्धति के प्रतिपालक कौन है? तो यहाँ पर आपके चार ऑप्शन है, डार्विन, थियोफ्रेस्टस, लीनियस और आपके हिप्पोक्रेट्स।
तो द्विनाम जो पद्धति के आपके प्रतिपादक हैं वो आपके हो जाएंगे आपके लीनियस, ठीक है, सी नंबर लीनियस। नेक्स्ट कर आपसे कि जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? यहाँ पर आपके हैं Robert Koch, Louis Pasteur, Leeuwenhoek और आपके रॉबर्ट हुक। तो जीवाणु की खोज करने वाले आपके कौन थे? तो ये आपके लुवेन हॉक थे, ठीक है, ल्यूवेन हॉक, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते हैं वो उसे क्या कहते हैं? देख लीजिए कि जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु किंतु पुष्प नहीं लगते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो तिरपन का ऑप्शन आपका दिया है यहाँ पर ब्रायोफाइट्स, टेरिफाइट्स, आवृतबीजी और आपके अनावृतबीजी। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर अनावृतबीजी कहते हैं जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, जीवाणुओं की साधारण आकृति क्या होती है? जीवाणुओं की जो आपकी आकृति होती है सर्पिलकार होती है, गोलाकार या छड़रूपी या आपका कौमा रूपी, किस रूप में होते हैं? तो याद रखिए जीवाणुओं की जो साधारण आपकी आकृति होती है आपकी छड़ रूपी होती है, ठीक है। साधारण की बात किया है, वैसे तो आपकी कह सकते हैं आपके सर्पिलाकार भी होती है और भी होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि जो जीवाणु आकार में सबसे छोटे होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो जो जीवाणु आकार में सबसे छोटे होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? वाइब्रियो, गोलाणु, दंडाणु या आपका स्पाइरिला, क्या कहते हैं? तो राइट आंसर आपका यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, गोलाणु कहते हैं, ठीक है, गोलाणु कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? तो बैक्टीरिया से होने वाला रोग कौन सा है? पीलिया, तपेदिक, चेचक, ये सभी। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर जो बैक्टीरिया से होता है आपका वो तपेदिक होती है, ठीक है, तपेदिक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सी है? तो मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु कौन है? आपके यहाँ पर चार ऑप्शन है, एस्रेसिया कोलाई, आपके कोरिनोबैक्टीरियम, वाइब्रियो कोलेरी या इनमें से कोई नहीं। तो मानव की आंत में पाया जाने वाला जो जीवाणु होता है उसका नाम है आपका एस एस एसरेरिसिया कोलाई, ठीक है, ये नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि एंटीबायोटिक्स अधिकांश पाए जाते हैं, एंटीबायोटिक्स अधिकांश पाए जाते हैं किस प्रकार में? तो कहाँ पर होते हैं? आवृतबीजी में, कवकों में, विषाणुओं में या आपके जीवाणुओं में। तो आपके एंटीबायोटिक्स जो आपके पाए जाते हैं किसमें? तो आपके जीवाणु में पाए जाते हैं। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, जीवाणु में, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्न में से सबसे छोटा जीव कौन सा है? सबसे छोटा जीव कौन सा है? माइकोप्लाज्मा, ईस्ट, विषाणु या जीवाणु। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सबसे छोटा आपका जो जीव होता है वो आपका माइकोप्लाज्मा होती है और इसी की सेल्स जो होती है वो आपकी कोशिका होती है, जो सेल्स या कोशिका सबसे छोटी होती है, ठीक है। और शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका सबसे बड़ी होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? तो जीवाणु के कारण कौन होता है? पेचिश, हैजा, चेचक, इनमें से कोई नहीं।
तो यहाँ पर रोग जो कि आपके जीवाणु के कारण होता है वो आपका होता है हैजा। कौन सा होता है? हैजा होता है, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला दिया है कि निम्नलिखित में से किससे द्वारा दूध खट्टा होता था? किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? वायरस के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा, निमेटोड के द्वारा या प्रोटोजोआ के द्वारा? तो आप सबको पता है कि दूध में जो खट्टापन होता है आपके बैक्टीरिया के कारण होता है, ठीक है, बैक्टीरिया के कारण। नेक्स्ट कह आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु संक्रमण के द्वारा होता है या होती है? तो जीवाणु संक्रमण के द्वारा होता है कौन सा? पेचिश, दम्मा, कुष्ठ, ये ये सभी। तो आपके यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? जो कुष्ठ रोग होता है आपके जीवाणु संक्रमण के द्वारा होता है, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे अगला क्वेश्चन कि सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? तो विषाणु की खोज किसने की थी? इवानोवास्की, एडवर्ड जेनर, लीनियस या आपका स्मिथ। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर, सर्वप्रथम विषाणु की खोज की थी आपकी इवानोवास्की ने, ठीक है, इवानोवास्की ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि चेचक के लिए टीके का विकास किया था, चेचक के लिए टीके का विकास किस किसने किया था? यहाँ पर आपका दिया है मिलिस्ट्री ने, एडवर्ड जेनर ने, लुइस पाश्चर ने, इनमें से कोई नहीं। तो चेचक के जो आपके आविष्कारक थे आपके थे कौन? एडवर्ड जेनर थे, ठीक है, बी नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि दूध के दही के रूप में जमने का कारण क्या है? दूध के दही के रूप में जमने का कारण क्या है? आपका लैक्टोबैसिलस, माइक्रोबैक्टीरियम या खमीर या इनमें से कोई नहीं। तो दूध के दही के रूप में परिवर्तित होना आपका कह सकते हैं किस कारण? तो आपके लैक्टोबैसिलस के कारण होता है, ए नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन स्वपोषी होते हैं? स्वपोषी कौन से होते हैं? तो स्वपोषी आपके कौन होते हैं? शैवाल, विषाणु, कवक या प्रोटोजोआ। तो स्वपोषी जो आपके होते हैं वो आपके होते हैं कौन? तो ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा आपके शैवाल, ठीक है, शैवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, टिक्का रोग किसमें होता है? टिक्का रोग किसमें होता है? ज्वार में, गन्ना में, चावल में या आपकी मूंगफली में? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो टिक्का रोग जो होता है वो आपके होता है मूंगफली में, याद रखिए मूंगफली में, ठीक है। और लाल सड़न रोग होता है आपके किसमें? तो वो आपके होता है किसमें? गन्ना में, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, एच आई वी द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? एच आई वी द्वारा होने वाला रोग कौन है? कैंसर, क्षय रोग, आतशय या इनमें से कोई नहीं। तो आपका एच आई वी से आपका होता है अतिशय रोग, ठीक है, आतशय रोग होता है। नेक्स्ट कर आपसे अगला, यहाँ पर आपका पॉइंट दिया है क्षय रोग, ठीक है, टीबी होता है। आ, तो आपका देखो एच आई वी से तो होता नहीं है क्षय रोग, आपका अतिशय हो जाएगा, वही आपका कह सकते हैं एड्स के तरीके होता है। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? तो विषाणु के द्वारा मलेरिया या क्षमा, चेचक या पीलिया। देखो इतने प्रैक्टिस सेट आप लोग लगा दिया है कि आप लोग देख के ही जवाब बता सकते हैं। अगर आप नए हैं तो डेली डेली लगाइए, आपको 100% एक कमांड बन जाएगी आपके समान विज्ञान में, ठीक है। तो आपका कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? मलेरिया, यक्षमा, चेचक या आपका पीलिया। राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा चेचक। जो चेचक होता है आपके विषाणु के द्वारा होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होती है? तो किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होती है? आपके आडोगोनियम से, या आपके यूलोथ्रिक्स से, या आपके एक्टोकार्पस से, या आपका लेमिनेरिया से। किससे होता है? राइट आंसर आपका सत्तर का हो जाएगा यहाँ पर आपका डी नंबर, आपके लेमिनेरिया से होता है, आपके आयोडीन प्राप्त होता है। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है। हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है किसके द्वारा? विषाणु के द्वारा, जीवाणु के द्वारा, ईस्ट के द्वारा, या आपके प्रोटोजोआ के द्वारा। तो याद रखिए हाइड्रोफोबिया रोग जो होता है वो आपके विषाणु के द्वारा होता है, कुत्ते की काटने से होता है और इसमें व्यक्ति पानी से भी डरने लगता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसमें एंजाइम नहीं होते हैं? तो एंजाइम किसमें नहीं होते हैं? विषाणु में, जीवाणु में, शैवाल में या आपके लाइकेन में। तो यहाँ पर आपके जो एंजाइम नहीं होते हैं वो आपकी विषाणु में नहीं होते हैं। ठीक है, याद रखिए विषाणु में नहीं होते हैं। नेक्स्ट कर आपसे कि कुत्ते के काटने से जिस विषाणु के द्वारा घात रोग उत्पन्न होता है उसे क्या कहलाते हैं? तो हैजा है, पेचिस है, आपका मम्स है और आपका हाइड्रोफोबिया। राइट आंसर आपका अभी आपने बताया था, या कि कुत्ते के काटने से आपका जो विषाणु द्वारा होता है आपका कौन होता है? हाइड्रोफोबिया रोग होता है। डी नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि सार्स, सार्स क्या है? संचारी प्रणाली आपकी विषाणु जनित रोग। तो आपको याद रखिए सार्स क्या है? आपका विषाणु जनित रोग है। ठीक है, और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन और यहाँ पर दिया है खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है। खसरा जो आपके होता है किस कारण से होता है? यहाँ पर आपका जीवाणु, माइकोप्लाज्मा, विषाणु या आपके शैवाल। तो याद रखिए खसरा जो आपका होता है आपकी विषाणु के द्वारा, किसके द्वारा? विषाणु के द्वारा। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि आलू में मोज़ेक रोग का कारण क्या है? आलू में मोज़ेक रोग का कारण है फफूंदी, लाइकेन, जीवाणु या आपका विषाणु। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा आलू में कौन सा लगता है? तो मोज़ेक रोग का कारण होता है आपके विषाणु के द्वारा। ठीक है, विषाणु के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि जंतुओं में होने वाली फूट एंड माउथ रोग किसके कारण होता है? तो फूट ऑन कह सकते हैं माउथ रोग जो होता है वो आपके किसके द्वारा? विषाणु, प्रोटोजोआ या जीवाणु या या सभी। तो आपको यहाँ पर हो जाएगा विषाणु के द्वारा। याद रखना है कि जो जंतुओं में होती है फूट एंड माउथ रोग जो होता है वो आपके विषाणु के द्वारा होता है। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर कि शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो ये आपकी होती है सेलुलोज की। ठीक है, किसकी होती है? सेलुलोज की। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि केल्प प्राप्त होता है, केल्प प्राप्त होता है किससे? तो केल्प आपके प्राप्त होता है आपकी ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी, समुद्री शैवालों से। ठीक है, समुद्री शैवालों से। और नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आपका है कि लाल सागर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो लाल सागर का लाल रंग जो होता है किसकी उपस्थिति के कारण, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो इतना ही। अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो लाइक भी करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमने प्लेलिस्ट बना दिया है तो प्लेलिस्ट के माध्यम से आप सभी वीडियो देख सकते हैं। और धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।